और खबर जम्मू कश्मीर से आ रही है, जहां पर पुलवामा में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ चल रही है। ये सुबह तड़के पुलवामा के goosu इलाके में मुठभेड़ शुरू हुई थी। पुलिस और सुरक्षा बल ऑपरेशन को अंजाम दे रहे हैं। इसमें एक जवान शहीद हो गए हैं, एक पुलिस अधिकारी के घायल होने की भी खबर है और ऐसी खबर आ रही है कि एक आतंकवादी को भी ढेर कर दिया गया है। मीर फरीद हमारे साथ जुड़ रहे हैं ज्यादा जानकारी लेकर। मीर, क्या अपडेट है?
जी, तब से जो मुठभेड़ अभी भी जारी है और सुबह जो हुआ उसके बाद से कुछ देर के लिए फायरिंग रुकी थी, लेकिन अभी शायद दोबारा फायरिंग का जो एक्सचेंज है बीच बीच में चल रहा है। एक मिलिटेंट मारा गया, जैसे कि आपने सही कहा, एक फौजी और एक सोल्जर और एक जो है पुलिसमैन इसमें इंजर्ड हुआ था इनिशियली, लेकिन उसके बाद जो फौजी है वो अस्पताल जाते हुए उसकी मृत्यु हो गई, लेकिन पुलिसमैन जो है वो क्रिटिकल है। उसके बाद अभी लेटेस्ट मैं आपको बता सकता हूं कि दो और जो Army jawan है वो इसमें जख्मी हुए हैं और अभी फायरिंग जो है बीच बीच में चल रही है। सुबह जो है encounter स्टार्ट हुआ था, ऑपरेशन तो रात से ही चल रहा था, लेकिन सुबह मिलिटेंट्स की प्रेजेंस जो है वो उसकी पुष्टि हुई और उसके बाद जो है घमासान का एक्सचेंज ऑफ फायर उसके बाद शुरू हुआ और अभी जो है ऑपरेशन चल रहा है। तीन मिलिटेंट के होने की खबर थी, एक मारा गया, तो अभी कम से कम दो और उस एरिया में छुपे हुए हैं और जो है फायरिंग चल रही है। एक मिलिटेंट मारा गया है, कुछ गोली बारूद और एक राइफल वहां मौके से मिली है और अभी ऑपरेशन चल रहा है। जी।
जी मीर, शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए।